मेरे प्यारे देश्वाश्यों नमस्कार मन की बात के लिए मुझे आप सभी के बहुत सारे पत्र मिलें सोचल मीडिया और नमो एप पर भी बहुत से संदेश मिलें मैं इसके लिए आपका बहुत आभारी हो जाता है इस कारकम में हम सभी की कोशिश रहती है कि एक दूसरे के प्रेणादाई प्रयासों की चर्चा करें जनांदोलन से परिवर्तन की गाथा पुरे देश को बताएं इसी कडी में मैं आज आपसे देश के एक ऐसे जनांदोलन की चर्चा करना चाहता हूं जिसका देश के हर नागरित के जीवन में बहुत महत्बाद है लेकिन उससे पहले मैं आज की पीडी के नवजवानों से 24-25 साल के युवाओं से एक सवाल पूछना चाहता और सवाल बहुत गंभीर है और मेरे सवाल पर जुरूर सोचे क्या आपको पता है कि आपके माता पिता जब आपकी उम्रके थे तो एक बार उनसे जीवन का भी अधिकार छिन लिया गया था आप सोच रहे होंगे यह ऐसा कैसे हो सकता है यह तो असंबव है लेकिन मेरे नवजवान साथियों हमारे देश में एक बार ऐसा हुआ था यह बरसों पहले 1975 की बात है जून का वही समय था जब एमर्जन्सी लगाई गई थी आपात का लागू किया गया था उसमें देश के नागरिकों से सारे अधिकार छिन लिया गया थी उसमें से एक अधिकार सम्विधान के आर्टिकल 21 के दहत सभी भारतियों को मिला राइट टू लाइफ एंड परसनल लिबर्टी भी था